दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में पहले फिल्में केवल रियल स्टोरी पर बना करती थी। धीरे धीरे कहानियां बढ़ी तो कैरेक्टर भी बढ़े और बनने लगी मल्टी स्टारर फिल्में। सो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उस ज़माने की मल्टी स्टारर फिल्म के बारे में जब कोई इतने सितारों को एक साथ ही एक ही फिल्म में कास्ट करने की हिम्मत तो नहीं कर सकता था। यह करना किसी डायरेक्टर के बस की बात तो नहीं थी और ये काम कर दिखाया था प्रोड्यूसर से डायरेक्टर बने राजकुमार कोहली ने। दोस्तों, दरअसल राजकुमार कोहली पहले केवल फिल्में प्रोड्यूस किया करते थे, उनकी फिल्मों को दूसरे डायरेक्टर बनाया करते थे जैसे लुटेरा, दस्ता, गोरा और काला। लेकिन फिल्म गोरा और काला की मेकिंग के समय राजकुमार कोहली और फिल्म के डायरेक्टर नरेश कुमार के बीच घमासान मच गई। दरअसल फिल्म गोरा और काला के डायरेक्टर थे नरेश कुमार, जो कि इसी फिल्म के हीरो रहे राजेंद्र कुमार यानी जुबली कुमार के भाई थे। दोस्तों, फिल्म गोरा और काला को लेकर प्रोड्यूसर और डायरेक्टर के बीच ऐसे पंगे हुए कि नरेश कुमार आधी फिल्म बीच में छोड़कर चले गए और बाकी बची आधी फिल्म को राजकुमार कोहली ने ही कंप्लीट किया। इस वाकये से दुखी होकर राजकुमार कोहली ने बाद में डायरेक्टर बनने की ठान ली और उनकी बाद की सारी फिल्में उन्होंने ही डायरेक्ट की। दोस्तों, राजकुमार कोहली के बैनर का नाम था शंकर मूवीज़ और उन्होंने डायरेक्ट की अपनी पहली फिल्म जो कि एक सोशल ड्रामा फिल्म थी। इस फिल्म का नाम था कहानी हम सब की। इस फिल्म की बात और किसी दिन और किसी वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं राजकुमार कोहली की एज ए डायरेक्टर दूसरी फिल्म की जिसका नाम है nagin. दोस्तों,
मैं यहाँ किसी चीज की तलाश में आया हूँ।
तलाश में? किस चीज की तलाश है आपको?
मैं एक किताब लिख रहा हूँ इच्छाधारी सांपों पर।
इच्छाधारी सांपों पर? कल अमावस की रात है। उस रात को इच्छाधारी सांप अपनी nagin से मिलने जरूर आता है। नाग अपने मस्तक से मणि निकालकर कहीं रख देता है। nagin उसकी रोशनी में मस्त होकर नाचती है।
तुम सच
ये दीवानगी नहीं, हकीकत है। मैंने अपनी आंखों से उन दो इंसानों को सांप बनते हुए देखा है। विजय, पहले तो तुम्हारी सिर्फ दिमाग पे शक था, अब मालूम होता है कि तुम्हारी आंखें भी जा रही हैं।
हम ये कैसे मान सकते हैं यार कि एक सांप जब चाहे इंसान का रूप धारण कर ले और जब जी में आए फिर से सांप बन जाए।
वो आज भी सच।
तुम्हारे प्यार की सौगंध, मैं एक एक से बदला लूंगी तुम्हारी मौत का।
यह fantacy फिल्म nagin उनकी पहली फिल्म कहानी हम सब की से बहुत ही अलग थी। हाँ, फिल्म कहानी हम सब की से चार कैरेक्टर राजकुमार कोहली के फेवरेट बन गए जो कि उनकी अगली कई फिल्मों में नज़र आते रहे, जैसे vinod mehra, ओम प्रकाश, मदनपुरी और अरुणा ईरानी। दोस्तों, यह हॉरर fantacy फिल्म nagin 19 जनवरी 1976 को रिलीज़ हुई थी और यह French फिल्म the bride wore black से इंस्पायर्ड थी।
जो कि साल 1968 में रिलीज़ हुई थी। दोस्तों, फिल्म the bride wore black भी कॉर्नेल वोलरिच के एक नॉवल पर आधारित थी। दोस्तों, फिल्म nagin जब लॉन्च हुई थी तब इसकी स्टोरी लाइन में हीरोइन रही reena roy के खिलाफ पांच बड़े खलनायकों को एक्टिंग करनी थी, लेकिन बाद में राजकुमार कोहली ने फैसला लिया कि वे पांच खलनायकों की जगह पांच फेमस हीरो लेंगे, जिससे कि दर्शकों को शॉकिंग लगे। दोस्तों, इस फिल्म के प्रोड्यूसर और डायरेक्टर दोनों ही राजकुमार कोहली ही थे और इस फिल्म के मुख्य और सहायक कलाकार थे sunil dutt, feroz khan, jitendra, sanjay khan, vinod mehra, kabir bedi, anil dhawan, प्रेमनाथ, रणजीत, रूपेश कुमार, reena roy, रेखा, मुमताज, योगिता बाली, अरुणा ईरानी, सुलोचना लाटकर, हिना कौसर, प्रेमा नारायण और जगदीप। फिल्म के कमाल के डायलॉग लिखे थे इंदरराज आनंद ने और इसका कमाल का स्क्रीन पर लिखा था जग्गी रामपाल ने। दोस्तों, जितनी बड़ी हिट ये फिल्म रही थी उतनी ही कठिन थी इसकी कास्टिंग। राजकुमार कोहली ने फिल्म में nagin वाला रोल सबसे पहले सायरा बानो को ऑफर किया था। सायरा बानो को कहानी तो पसंद आई, लेकिन वे अपने करियर के एंड में नेगेटिव रोल नहीं प्ले करना चाहते थी, तो सायरा बानो ने फिल्म नहीं की। इसके बाद यह रोल रेखा को ऑफर किया गया, लेकिन रेखा को यह रोल समझ में नहीं आया और उन्होंने sunil dutt की हीरोइन इस फिल्म में बनना पसंद किया, जो कि इस फिल्म में एकमात्र जीवित नायक रहते हैं। रेखा के ना कहने पर अब शुरू हुई नई हीरोइन की तलाश, तो sunil dutt और jitendra ने राजकुमार कोहली से reena roy के नाम की सिफारिश कर दी, क्योंकि अभी कुछ ही साल पहले reena roy नाग nagin के कॉन्सेप्ट पर बनने वाली फिल्म मिलाप में भी काम कर चुकी थी, तो राजकुमार कोहली को reena roy इस फिल्म में nagin वाले रोल के लिए परफेक्ट लगी। दोस्तों, आश्चर्य की बात तो यह है कि इस फिल्म की शूटिंग के वक्त reena roy की उम्र लगभग 20 साल रही थी और यह फिल्म reena roy की पहली बड़ी फिल्म साबित हुई थी और यह फिल्म reena roy के करियर का टर्निंग पॉइंट भी साबित हुई। फिल्म nagin के बाद reena roy रिटायर होने तक राजकुमार कोहली की हर फिल्म में नज़र आती रही थी। दोस्तों, जब फिल्म nagin रिलीज़ हुई तो ब्लॉकबस्टर रही, तब रेखा को अपने फैसले पर काफ़ी पछतावा हुआ, क्योंकि फिल्म देखने के बाद हर किसी ने केवल reena roy के रोल की ही तारीफ़ की। दोस्तों, जिस तरह फिल्म में nagin वाला रोल प्ले करने वाली हीरोइन के सिलेक्शन में दिक्कत आई, वैसे ही फिल्म में इच्छाधारी नाग वाले कैरेक्टर को करने के लिए कई कलाकारों से बात हुई थी। jitendra वाले रोल के लिए राजकुमार कोहली की पहली पसंद थे अभिनेता राजकुमार, लेकिन राजकुमार को ये रोल पसंद नहीं आया। राजकुमार के बाद राजकुमार कोहली इस रोल को लेकर विनोद खन्ना के पास गए। विनोद खन्ना को रोल तो ठीक ठाक लगा, लेकिन वे फिल्म में सांपों के साथ काम नहीं करना चाहते थे, तो विनोद खन्ना ने भी फिल्म करने से मना कर दिया। विनोद खन्ना के ना कहने पर फिर इस रोल के लिए jitendra को ही कास्ट किया गया, जबकि jitendra को राजकुमार कोहली ने anil dhawan वाली भूमिका ऑफर की थी। दोस्तों, anil dhawan का जो किरदार है वह फिल्म में वही किरदार है जिसके हाथों इच्छाधारी नाग की मौत हो जाती है और वही किरदार सबसे पहले फिल्म में nagin के द्वारा मारा जाता है। लेकिन jitendra को जब मालूम पड़ा कि ये रोल फिल्म के सारे कलाकारों में छोटा रोल है, तो jitendra ने राजकुमार कोहली का ये ऑफर अस्वीकार कर दिया था। तब जाकर राजकुमार कोहली ने jitendra को इच्छाधारी नाग वाली भूमिका की पेशकश की। हालांकि इच्छाधारी नाग वाली भूमिका भी फिल्म में ज़्यादा बड़ी नहीं थी, लेकिन यह एक तरह से सेंट्रल कैरेक्टर था।
और राजकुमार कोहली को jitendra से केवल 10 दिन की ही शूटिंग की ज़रूरत थी। राजकुमार कोहली से पर्सनल संबंध होने के चलते jitendra ने ये रोल भी स्वीकार कर लिया। अभिनेता jitendra इच्छाधारी नाग के रूप में इस फिल्म से इतने फेमस हुए कि बाद में उन्होंने कई फिल्मों में इच्छाधारी नाग की भूमिका निभाई। दोस्तों, फिल्म में kabir bedi वाला नास्तिक कैरेक्टर पहले राकेश रोशन प्ले करने वाले थे, लेकिन बाद में उस रोल के लिए kabir bedi आ गए। दोस्तों, इस फिल्म में अभिनेता vinod mehra के सामने हीरोइन के तौर पर पहले नीतू सिंह को कास्ट किया गया था, लेकिन इस भूमिका को nagin हमशक्ल बनकर नेगेटिव शेड दे देती है। बस इसी कारण से नीतू सिंह ने यह भूमिका छोड़ दी। इस रोल को बाद में योगिता बाली ने डरते डरते निभाया कि कहीं उनका करियर इस रोल से ख़त्म न हो जाए। दोस्तों, इस फिल्म की ओपनिंग क्रेडिट में इसे मुमताज़ की लास्ट फिल्म बताया गया था, लेकिन मुमताज़ की आखिरी फिल्म रही थी आईना, जो कि साल 1977 में रिलीज़ हुई थी। इस फिल्म आईना में मुमताज़ के सामने राजेश खन्ना हीरो थे। दोस्तों, फिल्म आईना के बाद मुमताज़ ने एक्टिंग छोड़ दी और शादी करके सेटल हो गई थी। दोस्तों, फिल्म nagin से पहले sanjay khan का नाम उनकी फिल्मों में केवल संजय शो किया जाता था, जबकि उनका रियल नाम था शाह अब्बास खान। इस फिल्म की ओपनिंग क्रेडिट में पहली बार उनका नाम एज ए sanjay khan दिखाया गया था। दोस्तों, 70 और 80 के दशक में मशहूर चाइल्ड एक्टर मास्टर बिट्टू ने इस फिल्म में sanjay khan की बेटी का रोल प्ले किया था। दोस्तों, इस फिल्म में अभिनेता रणजीत का भी एक छोटा सा रोल है। इस फिल्म में पहली बार रणजीत कोई पॉजिटिव कैरेक्टर में दिखाई दिए, लेकिन पॉजिटिव कैरेक्टर में होने के बाद भी वे kabir bedi की मौत का कारण इस फिल्म में बन जाते हैं। दोस्तों, फिल्म nagin के ब्लॉकबस्टर बनने में इसके संगीत का बहुत बड़ा योगदान रहा था। इस फिल्म का शानदार म्यूजिक दिया था लक्ष्मीकांत प्यारेलाल ने। दोस्तों, इस फिल्म के मेल फीमेल वर्जन के अलावा सोलो, सेड और डुएट वर्जन को अलग-अलग गिने तो इस फिल्म में कुल 6 गाने रखे गए थे। इन गानों में tere sang pyar me nahi todna और तेरे इश्क का मुझ पर हुआ ये असर बहुत ज़्यादा फेमस गाने हुए थे। यहाँ तक कि फिल्म का गाना tere sang pyar me nahi todna को Hollywood film Eternal Sunshine of the Spotless Mind में भी बैकग्राउंड में चलते हुए दिखाया गया था। यह गाना उस फिल्म में तब आता है जब फिल्म की हीरोइन क्लेमेंटाइन उसके बॉयफ्रेंड जोएल को अपने अपार्टमेंट में ड्रिंक के लिए इनवाइट करती है। दोस्तों, यह फिल्म nagin 70 के दशक में सबसे बड़ी मल्टी स्टारर फिल्म रही थी। दोस्तों, फिल्म nagin के बाद राजकुमार कोहली ने उसी क्रू के साथ एक और बड़ी फिल्म बनाई। फिल्म का नाम था जानी दुश्मन। nagin के बाद लगातार राजकुमार कोहली ने जानी दुश्मन, बदले की आग, राज तिलक और इंसानियत के दुश्मन जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्में बनाई थी। दोस्तों, साल 1981-82 में राजकुमार कोहली फिल्म nagin के सीक्वल का प्लान बना रहे थे और फिल्म का नाम होना था लौट आई nagin. इस फिल्म में शत्रुघ्न सिन्हा, ऋषि कपूर, राकेश रोशन, कुमार गौरव, रंजीता और reena roy को साइन किया गया था, लेकिन फिल्म को अनाउंसमेंट करने के बाद टाल दिया गया। दोस्तों, राजकुमार कोहली ने साल 2002 में अपने बेटे अरमान कोहली और उस समय के सारे बड़े सितारों को लेकर इस फिल्म को फिर से बनाने की कोशिश की थी। फिल्म का नाम था जानी दुश्मन एक अनोखी कहानी और यह फिल्म रिलीज के समय बहुत बड़े डिजास्टर फिल्म साबित हुई थी। फिल्म को क्रिटिक्स ने इसके पुअर स्क्रीन प्ले और पुअर डायरेक्शन के चलते बहुत नेगेटिव रिव्यू दिए थे।
दोस्तों, फिल्म nagin इतनी बड़ी हिट फिल्म रही थी कि इसका तमिल में भी रीमेक बना, जिसमें लीड हीरो थे कमल हासन। इस फिल्म का नाम था निया और इसमें nagin वाली भूमिका अभिनेत्री श्रीप्रिया ने निभाई थी। और साल 1992 में अभिनेत्री श्रीप्रिया ने खुद इसके सीक्वल का डायरेक्शन भी किया था। सीक्वल का नाम रखा गया था वाने वरुवन और फिर से nagin वाला रोल अभिनेत्री श्रीप्रिया द्वारा ही निभाया गया था। दोस्तों, साल 1976 में कमाई के मामले में फिल्म nagin रही थी तीसरे नंबर पर और फिल्म सुपरहिट साबित हुई थी। दोस्तों, इस साल जो फिल्म कमाई के मामले में पहले नंबर पर रही थी वह थी मनोज कुमार हेमा मालिनी की फिल्म 10 नंबरी। दूसरे नंबर पर जो फिल्म थी वह थी ऋषि कपूर रंजीता की एच एस रवेल द्वारा निर्देशित फिल्म लैला मजनू। चौथे नंबर पर रही थी विनोद खन्ना अमिताभ बच्चन की फिल्म हेरा फेरी और पांचवें नंबर पर जो फिल्म थी वह थी हेमा मालिनी को रियल लाइफ से रियल लाइफ में लाने वाली फिल्म चरस। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ-साथ हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।